हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Jiya और मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ ढाबा स्टाइल sev tamatar ki sabzi। अगर आप भी अपने घर पर इसी तरीके से सब्जी बनाओगे तो यकीन मानिए अंगुलियाँ चाटने पर मजबूर हो जाओगे। तो ढाबा स्टाइल sev tamatar ki sabzi बहुत ही टेस्टी बनती है। तो वीडियो को आप फुल वॉच करें, बिल्कुल भी स्किप ना करें। तो सब्जी बनाने के लिए मैंने गैस के ऊपर रख दी है कढ़ाई और इसके अंदर हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच सरसों का ऑयल। आप इसकी जगह पर कोई भी ऑयल ले सकते हो। ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो जाए उसके बाद हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच जीरा। sev tamatar ki sabzi के अंदर जीरा है वो थोड़ा ज़्यादा ही डालें। साथ में मैंने लिया है आधा छोटा चम्मच राई और नौ से दस लिए हैं कड़ी पत्ता। तो जीरा हमारा अच्छे से चटक जाए उसके बाद हम डालेंगे बारीक कट करके इसमें हरी मिर्च। तीन मीडियम साइज़ के मैंने लिए हैं टमाटर। अगर आप चाहो तो टमाटर की आप ग्रेवी भी बना सकते हो, लेकिन मैंने टमाटर को यहाँ पर बारीक बारीक कट कर लिया है। साथ में मैंने लिया है नौ से दस लहसुन की कली। तो sev tamatar ki sabzi के अंदर आप लहसुन की कली है वो ज़रूर ही डालें, बहुत ही टेस्टी बनती है इससे। अब इसमें हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और टमाटर को अच्छी तरीके से गलने तक तीन से चार मिनट तक हम पका लेंगे। अगर आप इसी तरीके से सब्जी बनाओगे तो यकीन मानिए आपकी सब्जी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको आज की रेसिपी कैसी लगी। अब इसके अंदर हम डाल देंगे एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, साथ में हम डालेंगे धनिया पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे इसमें हम नमक। तो आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो सारे मसाले इसके अंदर मैंने डाल दिए हैं और इसको अच्छी तरीके से ऑयल छोड़ने तक हम पकाएँगे। मसाले आपके जितने अच्छी तरीके से पकेंगे सब्जी भी आपकी उतनी ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो सारे मसालों को हम ढक के तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम पर पका लेते हैं। तो ये देखिए मसालों को मैंने तीन से चार मिनट तक अच्छी तरीके से पका लिया है। अब टमाटर को हम इस तरीके से चम्मच से थोड़ा थोड़ा दबा देंगे ताकि ग्रेवी है वो हमारी अच्छी बने। तो फाइनली ये देखिए मसाला अच्छे से पक चुका है और सारे मसाले ने ऑयल छोड़ दिया है। अब इसके अंदर हम डालेंगे एक गिलास पानी। पानी हम डालेंगे ग्रेवी के लिए। ग्रेवी आप अपने हिसाब से पतली या गाढ़ी जितना भी रखना चाहते हो पानी उतना आप डाल सकते हो। तो मैंने यहाँ पर डाल दिया है एक गिलास पानी। पानी को हमें अच्छी तरीके से उबाल आने तक पका लेना है। पानी में तीन से चार उबाल आ जाए उसके बाद ही इसके अंदर हम डालेंगे अपनी सेव। अगर आप तुरंत पानी डालने के बाद इसके अंदर आप अपनी सेव डाल दोगे तो सब्जी है वो आपकी अच्छी नहीं बनेगी। तो ये देखिए पानी में उबाल आ चुका है। उबाल आने के बाद भी मैंने पानी को तीन से चार मिनट तक और पका लिया है। अब इसके अंदर हम डालेंगे अपनी सेव। तो मैंने यहाँ पर एक कटोरी ली है सेव और पानी उबाल आने के बाद इसको हम डाल देते हैं।
तो अब इसको हम अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। इस सब्ज़ी को हमें ज़्यादा देर तक अब नहीं पकाना है, केवल दो से तीन मिनट ही सेव डालने के बाद सब्ज़ी को हमें पकाना है। सारे मसालों के अंदर मैंने सेव को अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब इसको हम ढक के दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पका लेते हैं। तो ये देखिए, दो से तीन मिनट तक मैंने इस सब्ज़ी को पका ली है। फाइनली ढाबा स्टाइल sev tamatar ki sabzi बनके हमारी तैयार है। सब्ज़ी बनने के आप इसको 10 से 15 मिनट तक रख दोगे तो आपकी सब्ज़ी है वो थोड़ी सी गाढ़ी हो जाएगी। तो फाइनली ढाबा स्टाइल sev tamatar ki sabzi बनके हमारी तैयार है। आप अपने घर पर इस तरीके से एक बार सब्ज़ी ज़रूर ट्राई करें और आपकी सब्ज़ी कैसी बनी, आपकी रेस, मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके आप ज़रूर बताएँ। तो आई होप आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी है। आई।